सर्दियां शुरू होते ही बाजार में नारंगी रंग के रसदार संतरे नजर आने लगते हैं। विटामिन सी से भरपूर इस फल का स्वाद बच्चों से लेकर बड़े लोगों तक को बेहद पसंद होता है। संतरे में vitamin A, vitamin C, fibre, potassium और एंटीऑक्सीडेंट जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। नियमित रूप से संतरा खाने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत बनती है। सेहत के लिए इतना फायदेमंद होने के बावजूद क्या आप जानते हैं कि कुछ लोगों को संतरा खाने से परहेज करना चाहिए? संतरे का अधिक सेवन उनकी सेहत के फायदे की जगह नुकसान पहुंचा सकता है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि किन लोगों को संतरा नहीं खाना चाहिए। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पहला है एसिडिटी की समस्याएं होने पर। अगर आप पहले से ही एसिडिटी या कब्ज जैसी पाचन संबंधी समस्याओं से परेशान रहते हैं तो संतरे का सेवन करने से बचें। संतरे का सेवन आपकी समस्या को और अधिक बढ़ा सकता है। दरअसल संतरे में एसिड और फाइबर की अधिकता पेट में एसिड की मात्रा को बढ़ा सकती है, जिससे व्यक्ति को एसिडिटी, दस्त और अपच जैसी समस्याएं हो सकती है। दूसरा है दांतों से जुड़ी समस्याएं होने पर। संतरे का ज़्यादा सेवन करने से दांतों को नुकसान हो सकता है। संतरे में एसिड होता है जो दांतों के एनामेल में मौजूद कैल्शियम के साथ मिलकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन पैदा कर सकता है, जिससे दांतों में सड़न की समस्याएं पैदा हो सकती है। चौथा है जोड़ों के दर्द रहने पर। अर्थराइटिस या जोड़ों के दर्द से परेशान लोग भी संतरे का सेवन करने से परहेज करें। संतरे की तासीर ठंडी होती है, जो आपकी हड्डियों में दर्द की समस्या को और ज़्यादा बढ़ा सकती है। ऐसे में जो लोग पहले से ही जोड़ों में दर्द या फिर अर्थराइटिस की समस्याओं से परेशान हैं, उन्हें संतरे का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। पांचवा है हार्ट बर्न की समस्या में। संतरे का ज़्यादा सेवन करने से हार्ट बर्न की समस्याएं हो सकती है। संतरा एक खट्टा फल है जिसमें एसिड की मात्रा अधिक होती है। संतरे का ज़्यादा सेवन करने से शरीर में एसिड की मात्रा बढ़ सकती है, जिससे व्यक्ति को हार्ट बर्न की समस्याएं हो सकती है। अगर आपको इनमें से कोई भी परेशानी हो तो संतरे का सेवन करने से बचें। अगर आपको खाने का बड़ा ही मन कर रहा हो तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें।